Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ मकई की रोटी बनाने का बहुत ही आसान सा तरीका। अगर आपकी रोटियाँ बेलते वक्त टूट जाती हैं, फूलती नहीं हैं या सख्त बनकर तैयार होती हैं तो आज की ये रेसिपी आप लोगों के लिए है। इस रेसिपी को देखने के बाद आप बहुत ही आसानी से मकई की रोटी घर पर बना सकते हैं। रेसिपी बहुत ही आसान है, पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ज़रूर कंसिडर कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे इस रोटियों को बनाने के लिए मैंने लिया है 1 कप पानी, जिसे हम थोड़ा सा गर्म कर लेंगे और साथ में हम इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा नमक और उसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे पानी थोड़ा सा गर्म हो चुका है, तो इसी वक्त हम इसमें मिला देंगे 2 कप मकई का आटा। हमने 1 कप पानी लिया है जिसमें हम 2 कप मकई का आटा मिलाएंगे और ऐसा करते वक्त हमें गैस बिल्कुल भी बंद कर देनी है, हमें गैस ऑन नहीं चाहिए, हमें सिर्फ पानी गर्म करना था और इस प्रोसेस को करते वक्त हमें फ्लेम ऑन नहीं रखना है। अब इस पानी में हम आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चम्मच की मदद से इस तरीके से दबाते हुए आप अच्छे से मिक्स कर लें आटे को। तो सिर्फ केवल मात्र इतना करने से दोस्तों हमारी रोटियां बहुत ही सॉफ्ट और फूली फूली बनकर तैयार होंगी। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने आटे को पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे ढक के हम 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे और 15 मिनट के बाद आप देख सकते हैं ये आटा थोड़ा सा ठंडा हो चुका है, अभी भी ये पूरा ठंडा नहीं हुआ है। तो इसे इस तरीके से हम एक दो बार करछी से हिला देते हैं ताकि इसकी स्टीम थोड़ी सी और रिलीज़ हो जाए और ये हमारे टच करने लायक तैयार हो जाए। तो अब इस आटे को हम एक बोल में निकाल लेते हैं ताकि हम इससे मसल कर आटा गूंथ कर तैयार कर सकें। तो यहाँ पे मैंने आटे को बोल में निकाल कर रख लिया है और इस तरीके से हाथ की मदद से हम इसे आटा गूंथ कर तैयार कर लेंगे। तो अगर इस स्टेज पर आपको पानी कम लगता है या आटा सख्त महसूस हो रहा है तो आप 2 से 3 चम्मच पानी और ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम गूंथ कर एक चिकना आटा तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा डो तैयार हो चुका है दोस्तों। अब हम छोटी-छोटी लोइयाँ तैयार कर लेंगे तोड़कर। जैसे हम चपाती बनाने के लिए लोइयाँ लेते हैं, ठीक उसी तरीके से हमें छोटी-छोटी लोई लेकर तैयार कर लेना है। तो इस तरीके से दोनों हाथ की मदद से इसे रोल करके हम मसल कर चिकना कर लेते हैं और लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस प्रोसेस को करने से दोस्तों आपकी रोटियां बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होंगी और रोटियां बेलते वक्त सबसे बड़ी बात है कि ये टूटेगी नहीं। तो आप बहुत ही आसानी से रोटियां बनाकर तैयार कर सकते हैं और आपको कोई झंझट भी नहीं लगेगा। तो चलिए अब हम इन्हें बेलते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सूखा आटा इस पर डस्ट कर लिया है। अब हम इस, मैं इसे बेल कर दिखाती हूँ।
तो वैसे तो मकई के आटे की रोटियाँ साइड से फटती हैं दोस्तों, तो हम इन्हें साइड से इस तरीके से दबाते हुए इवन कर लेंगे, पर ये बीच से बिल्कुल भी टूटेंगी नहीं। आप इन्हें बहुत ही अच्छे से बेल सकते हैं। तो साइड्स को हम इस तरीके से अंदर की तरफ दबा देंगे और फिर से हम इन्हें बेलना शुरू करेंगे। तो आप देख सकते हैं मैं इसे उलट पुलट कर बेल रही हूँ, पर ये बिल्कुल भी टूट नहीं रही है रोटियाँ। आटे में एक लचीलापन आ गया है, तो ज़रूरत के अनुसार आप इसमें सूखा आटा लगाते जाएं और इनकी रोटियां बेलकर तैयार कर लें। रोटी आपको जितनी पतली बेलनी है उतनी पतली बेलकर तैयार करें। तो वैसे तो आप चाहें तो इस रोटी को आप ऐसे ही तवे पर सेक सकते हैं, पर मैं इसे और भी इवन शेप देना चाहती हूँ। तो ये मैंने एक कटोरा लिया है और उसे इस तरीके से मैंने इस पर कट लगा दिया है, जिससे ये देखने में और भी इवन लगेंगी और अच्छी लगेंगी। तो आप इस प्रोसेस को बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। तो इसी तरीके से हम बाकी की रोटियों को भी बनाकर तैयार कर लेंगे। मैं इसकी थिकनेस भी आपको दिखाती हूँ, ये कितनी पतली बनकर तैयार हुई है और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है, बिल्कुल भी टूटी नहीं है और इसकी थिकनेस भी आप देख सकते हैं बहुत पतली है। तो इसी तरीके से हम बाकी की रोटियां भी बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम एक गरम तवे पर इन रोटियों को डालेंगे और इन्हें अच्छे से सेक लेंगे। तो ये एक तरफ से सिक चुकी हैं, अब मैं इन्हें पलट कर दूसरी तरफ से भी सेक लूँगी। अब हम तवे को हटाकर इन्हें गैस पर सेकेंगे। तो आप इन्हें हर तरफ से इस तरीके से हिलाते हुए रोटियों को अच्छे से सेक लें। तो देख सकते हैं आप दोस्तों, बिना टूटे हुए हमारी फूली फूली मकई की रोटियां तैयार हो चुकी है। अब आप इन गरम गरम रोटियों पर घी लगाइए और इन्हें साग के साथ या जिस जिस भी मर्ज़ी के साथ आप इन्हें एंजॉय कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं रोटियां कितनी सॉफ्ट बनकर तैयार हुई हैं। तो इस रेसिपी को अगर आप ट्राई करते हैं, आपको पसंद आती है तो प्लीज़ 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 कमेंट करना ना भूलें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा। तो ऐसी ही ढेरों मज़ेदार रेसिपीज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें। Thanks for watching my channel.